अधियर श्ट्वेंट्स नीट यूजी एस्पेसल ट्रिक के सिरीज में दो से तीन मिट का जो स्रीज वह मुझा बताते हैं उसमें आज का टॉपिक है फिर एक्जाम्पल ओफ ओल ग्रीन हिल इसके लिए देखे में ट्रिक बनाया हूं ठीक है जो आपको बहुत बिल्ब अच् देखे क्या है इसको रटने में बहुत परिसानी होती है जो एक्जाम्पल है इस यू वी एस यू भी ठीक है 5CS जिसे 500 आता है तो हमारा क्या है 5CS है ठीक है एस यू भी एक दो तीन चार पांच सी और लाश्ट में एस ठीक है यानि एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ बहुत यह नौ एलगी यानि नाइन जो एलगी हम बताने जा रहे है वो इसका एक्जाम्पल है किसका ग्रीन एलगी का तो देखे एस से अस्पाइरो गायरा नाम सुनें होंगे आपका इसको हम लोग पॉर्ण सिल्क भी बोलते हैं इसको क्या बहते हैं पॉर्ण सिल्क है XN spectrum और absorption spectrum C से KARA C से KARA ठीक है ये कारा जो है ठीक है ये भी आपका है LG है ये भी मतलब advanced LG है ठीक है फिर उसके वाद C से clemydomonas clemydomonas जानते हैं clemydomonas इसमें isogamous, oogamous, inisogamous सब होता है ठीक है ये unicellular LG है ठीक है ये unicellular green LG है उसके बाद C से Chlorella C से Chlorella Chlorella देखें यहां पर Chlorella, Clamidomonas 1, 2, 3, 4 एक आपका है C से Cephalurus Cephalurus यह जो Cephalurus है यह आपका है यह जो Cephalurus है यह आपका है एक मात्र Green Parasitic Elgi मतलब एक मात्र Green Elgi जो Parasite के रूप में रहाता है और यह किसके रूप में काम करता है यह Parasite के रूप में रहाता है यह करता है Red Rust of Tea Red Rust of Tea एक मात्र Parasitic Green Elgi ठीक है और S से यह देखें यह विवादास्पद है यह Controversial है पहले NCRT में यह Green Elgi में दिया होता है SS for Aspirulina ठीक है Aspirulina लेकिन अभी इसको नए NCRT में इसको Blue Green Elgi में अग दिया गए इसलिए इसलिए विवादास्पद हटा दीज़े 5 CS ठीक है तो Aspirogara, Eulotrix, Volbox, Cladophora, Cara, Clemidomonas, Chlorella और Cephaluris ठीक है यह आपको याद हो गया दो मिट के अपर Thank you so much